Hello friends, welcome to my channel. Friends, pregnancy के दौरान महिलाओं के शरीर में कई सारे बदलाव आते हैं और प्रेगनेंसी के दौरान कई सारी चीज़ें असामान्य लगती हैं, जैसे कि स्तनों में बदलाव आना, संवेदनशीलता आना या फिर वाइट डिस्चार्ज होना। वैसे तो गर्भावस्था के दौरान सफ़ेद पानी आना सामान्य है, इसका रंग हल्का हो सकता है, इसमें किसी तरह की गंध भी नहीं आती और प्रेगनेंसी में ये होना किसी तरह की परेशानी का वजह नहीं होती। लेकिन यदि महिला को प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज हो तो ऐसे में सतर्क रहने की ज़रूरत है। प्रेगनेंसी के दौरान अगर महिला को बहुत ज़्यादा सफ़ेद पानी आता है तो ये एस्ट्रोजन के बढ़े हुए स्तर के वजह से हो सकता है। एस्ट्रोजन का स्तर बढ़ जाता है, जिससे पेल्विक एरिया का ब्लड फ्लो बढ़ने लगता है। यही वजह है कि प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में या फिर बाद के दिनों में भी सफ़ेद डिस्चार्ज काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। वैसे तो प्रेगनेंसी के दौरान सफ़ेद पानी का बहना सुरक्षित माना जाता है, लेकिन यदि सफ़ेद पानी गांठ बनकर निकले या फिर गाढ़ा भी नज़र आए, साथ ही सफ़ेद पानी के रिसने के साथ साथ अगर प्राइवेट पार्ट में खुजली और जलन हो या फिर उसमें से गंध आए तो ये इन्फेक्शन का संकेत हो सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान सफ़ेद पानी आने पर आप कुछ सावधानियां रख सकती हैं, जैसे कि नियमित रूप से नहाएं, अपने प्राइवेट पार्ट को साफ तथा सूखा रखें ताकि वहां इन्फेक्शन ना हो और वहां अच्छे बैक्टीरिया का संक्रमण बना रहे। प्राइवेट पार्ट की सफाई के लिए किसी भी साबुन या केमिकल प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें। प्राइवेट पार्ट से रिस रहे सफ़ेद पानी को साफ करने के लिए कपड़े का इस्तेमाल ना करें। आपको बता दूं कि योनि में ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो उसे साफ रखते हैं। ये एक नेचुरल प्रोसेस है। अगर आप कपड़ा या वाइप यूज़ करती हैं तो इसमें पीएच का स्तर बिगड़ सकता है, जिससे इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ सकता है। तो ध्यान बस इस बात का रखें कि यदि आपको हद से ज़्यादा डिस्चार्ज हो और उसमें से गंध आए तो एक बार अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। और हल्का फुल्का डिस्चार्ज हो रहा है तो ये सामान्य है, ऐसे में आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। अपना खास ख्याल रखें। बाय।